Hi friends, welcome to M P Weaving. आप, आपको गांठ जो आप डालते हो, जब उनको जोड़ना रहता है तो आप कैसे करते हो, ऐसे करके दोनों उनको पकड़ के गांठ डाल जोड़ देते हो गांठ डालकर। आज मैं आपको दूसरा तरीका एक बताती हूँ जिसमें आपके गांठ नहीं बांधेंगे। ये बिल्कुल ही इससे फिनिशिंग बढ़िया आएगी, अच्छी फिनिशिंग स्वेटर की आती है। गांठ वाली थोड़ा भद्दी लगती है, आप कहीं पर भी गांठ बांधो ये आपके पता नहीं चलेंगे पूरे स्वेटर में। जब आप स्वेटर ख़त्म होने के बाद आप उधेड़ोगे कभी भी, तभी आपकी ऊन अलग-अलग होंगे, वरना अलग नहीं होंगे। अब मैं आपको बता देती हूँ कि इसके लिए आपको छः इंच से सात इंच तक ऊन जब रहे गांठ बांधने से पहले आप उसको छोड़िए, और जिस ऊन को लगाना है उस ऊन को लगाकर इस तरह से ऐसे करके दोनों को लगाकर एक साथ, और तब आप फंदे चढ़ाइए डबल ऊन से। इस तरह से फंदे चढ़ा जाने के बाद अब आप कहीं पर भी हो, कोई ज़रूरी नहीं साइड में ही हो, बीच में भी आप कर सकते हो। जहाँ पर ख़त्म हो उससे छः सात इंच पहले आप ऊन को बचा के रखो। उसके बाद दूसरे ऊन को उसमें करके और दोनों को फन मिला करके दोनों ऊन से आप फंदे बुनना स्टार्ट करो। ये डबल डबल बुना गए, थोड़ी दूर बुनाएंगे, उसके बाद फिर आपका जैसे बनता है वैसे सिंगल ऊन से बनते चला जाएगा। फिर आप जब आप उल्टोगे तो फिर आपका सिंगल हो जाएगा, वो डबल सिंगल में बुना करके, और ये कभी नहीं खुलेगा। दूसरी बात कि ये बहुत ही खूबसूरत लगती है, आपको कहीं जोड़ पता ही नहीं चलेगा किसी भी ऊन का, चाहे वो दो रंग से बनाओ एक रंग से बनाओ, वो पता नहीं चलेगा जो आपका ये कहीं पर ज्वाइंट भी है, वो गांठ गांठ वाली नहीं रहेगी और आपकी ज्वाइंट पूरी पक्की हो जाएगी इससे। और छः सात इंच जैसे पहले का ऊन हुआ और जिससे आपको गांठ बनानी है जिसकी, जिस ऊन की, उसको लीजिए, पकड़िए, और तब आप बस जो ये दो फंदे जैसे डबल दिखाई पड़ रहे थे उसके आपके एक एक फंदे फिर उतरेंगे। इस तरह से आप बनाते चले जाइए स्वेटर। जहाँ पर भी आपको गांठ डालनी हो यही प्रोसेस करना है कि छः सात इंच ऊन पहले ही उसको छोड़ करके और दूसरे ऊन को उसी समय लगा देना है और इस तरह से बुनिए। इससे आपकी फिनिशिंग स्वेटर की बहुत खूबसूरत आएगी, पता ही नहीं चलेगा कि कहीं ऊन भी आपका ज्वाइंट किया हुआ है। गांठ डालते हो तो अच्छी नहीं देखने में लगती है।
और इसी तरह से आप अब पूरे स्वेटर बना लेंगे। जहाँ से आपकी बुनाई करनी है, जितने दूर जहीं जहाँ पर आपकी ख़त्म हो जाए वहाँ पर आप यही छः सात इंच को छोड़ना है आपको और दोनों ऊन को जोड़कर डबल डबल फंदे को डबल ऊन से बुनते जाइए और फिर आप लौटने में उसको फिर आप सिंगल कर दीजिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा और पता भी नहीं चलेगा जो आपका ये यहाँ पर ऊन ज्वाइंट किया हुआ है, गांठ जोड़ा हुआ है, कहीं कुछ पता नहीं चलेगा। जब कभी आप भविष्य में खोलोगे तो ऊन अलग हो जाएगा, गांठ नहीं रहेगी इस स्वेटर में आपकी। आई थिंक आप लोग समझ गए होंगे। Thank you.